पिछले एक सप्ताह से sarson के दाम लगातार बढ़ रहे हैं। देश की कई मंडियों में sarson का भाव 7,000 रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गया, जबकि चालू मार्केटिंग सीजन के लिए sarson का MSP 5,050 रुपये प्रति क्विंटल है। कुछ किसान sarson की कीमतों में और अधिक बढ़ोतरी की उम्मीद कर रहे हैं। इसका फायदा लेने की उम्मीद में उन्होंने अपनी sarson का भंडारण कर लिया है। अनाज मंडियों में sarson का भाव लगातार तेज बना हुआ है। कोटा सलोनी में 7,550 रुपये प्रति क्विंटल, जयपुर में 7,100 रुपये क्विंटल और आगरा में 7,300 रुपये पर sarson चल रही है। वहीं दिल्ली में 6,850 रुपये, हिसार में 6,500, मध्य प्रदेश के विदिशा में 6,440 रुपये क्विंटल है। किसान घर बैठे ही व्यापारियों को 6,300 से 6,500 रुपये क्विंटल के हिसाब से sarson बेच रहे हैं। पिछले साल की तुलना में किसानों को मंडियों से 1.25 से 1.5 गुना दाम मिल रहा है। पिछले साल इस समय sarson की कीमत 5,000 रुपये से 5,500 रुपये क्विंटल थी। व्यापारियों का कहना है कि इस बार sarson मिलों में sarson की काफी मांग है। उन्होंने कहा कि भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी कि FSSAI ने स्वास्थ्य कारणों से पिछले साल से sarson के तेल में मिलावट पर प्रतिबंध लगा दिया था। इस समय बाजार में sarson का तेल 200 रुपये प्रति लीटर बिक रहा है, जिससे sarson की मांग बढ़ गई है। कई ब्रांड ने sarson के 1 लीटर तेल का अधिकतम खुदरा मूल्य 250 रुपये लीटर से अधिक कर दिया है। वहीं दूसरी ओर रूस और यूक्रेन भी बड़े तेल उत्पादक देश हैं, लेकिन दोनों देशों के बीच युद्ध के कारण वहां से सूरजमुखी के तेल का निर्यात नहीं हो पा रहा है, जिससे वैश्विक बाजार में खाद्य तेलों की कीमतें काफी बढ़ गई हैं। इसलिए आने वाले दिनों में भी कीमतों में तेजी की संभावना के चलते कंपनियां और निजी खरीदार sarson की अधिक खरीद कर रहे हैं। पिछले साल खाद्य तेलों की ऊंची कीमतों के कारण किसानों ने इस बार अधिक क्षेत्रों में sarson की खेती की है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार रबी सीजन में तिलहन का रकबा 18.30 लाख हेक्टेयर बढ़ा है। तेल कारोबारियों के संगठन COOIT के अनुसार 2021-22 में sarson का उत्पादन 29% बढ़कर 109.5 लाख टन होने का अनुमान है। भारत को करीब 250 लाख टन घरेलू खाद्य तेल की जरूरत है, जबकि इसका घरेलू उत्पादन 111.6 लाख टन है। Bureau report, Market Times TV.
अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं। बिग ब्लिस 10 मिनट में लाएगा आपके घर दूध और दही। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।